Hello everyone, let's get to know the meaning of to go Dutch और Dutch treat. ये idiom तो आपने सुना ही होगा, अगर नहीं सुना तो इसका मीनिंग तो आपको पक्का मालूम ही होगा। जब idiom नहीं सुना तो मीनिंग कैसे पता होगा? वो ऐसे पता होगा, देखिए आपके साथ भी ऐसा कई बार होता होगा। मान लीजिए आप अपने फ्रेंड्स के साथ कहीं बाहर जाते हैं, किसी आउटिंग पे जाते हैं, किसी आप मूवी, कोई मूवी देखने जाते हैं, किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं, किसी कॉन्सर्ट में जाते हैं, आप कहीं भी जाते हैं, तो वहाँ पर जो भी कोई एक्सपेंस होता है, जो भी कोई बिल आपके सामने आता है, जो भी कोई खर्चा होता है, तो क्या आपका कोई एक फ्रेंड ही उसको पे करता है या आप ही उसको पे करते हैं या सभी लोग आपस में मिलकर उसको शेयर करते हैं? अगर सभी लोग अपने अपने हिस्से का, अपने अपने हिस्से की शेयरिंग देते हैं तो वही Dutch treat कहलाती है। मान लीजिए रेस्टोरेंट में आपने खाना खाया, आप सारे फ्रेंड्स ने मिलके रेस्टोरेंट में किसी में खाना खाया, तो जो बिल सामने आया तो आपने उसको स्प्लिट करके सबके बीच में बांट दिया, ठीक है। तो जब बांट दिया तो सब अपने अपने हिस्से का वो पे करेंगे, तो वही वो Dutch treat कहलाती है। अब इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे, देखिए togodutch को हम सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे वो देखते हैं। मान लीजिए आपका फ्रेंड पे कर रहा है पूरा बिल, तो आप उसको क्या बोलेंगे? No no, you treated us last time, let's go Dutch today. You treated us last time, let's go Dutch today. Another example is, young people today tend to go Dutch when they go out together. Young people today tend to go Dutch when they go out together. Hope you like this video, so please don't forget to subscribe to my channel and do hit the like button and press the bell icon to get the notifications of my new videos. Thank you for watching.